हलो फ्रेंज अपने लॉगिन किया है फिल्मे बीट और मैं हूँ आपके साथ रेनु माथॉर। एश्वरय राय बच्चन का कांस लुग देखने के लिए फैंस काफी टाइम से बेकरार थे और फाइनली वो घड़ी आ ही गई जब एश्वरया को कांस के रेट कार्पिट पर चलते हुए फैंस ने अपनी आखों से देखा। लेकिन एश्वरय राय बच्चन का कांस लुग उनके लिए कितना भारी पढ़ने वाला था शायद एश्वरया को उस बारे में कोई अंदाजा भी नहीं था। कांस फिल्म फेस्टिवल में एश्वरय राय बच्चन की एंट्री एक बार फिर से सोर्ख्यां बट हो रही है। ये भले ही फैश्वरय राय की काफी तारीफे हो रही हो लेकिन आम फैन को ये ड्रेस बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। जी हां दोस्तो एश्वर राय बच्चन का रेट कार्पेट लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है फान्स को यहीं वज़ा है कि सोशल मीडिया पर कांस लोग देखने के बाद एश्वरिया का फान्स बुरे तरही किसे बढ़ गए हैं एश्वरिया के आउटफिट के लिए जहां उनकी तारीफ हो रही है तो वहीं दूसरी तरफ इस स्टाइलेश और अलग दिखाने वाले ड्रेस के लिए उन्हें ट्रोल भी किया जा रहा है कुछ लोगों को उनका गाउन देखकर गनेश जी का डेकुरेशन याद आ रहा है तो वहीं कुछ लोग इसे फ्लार बकेट भी कह रहे है कुछ का मानना है कि एश्वर राइबच्चन को अपना स्टाइलिस्ट बदलने की जरूरत है एश्वर राइबच्चन का कांस लुग देखने के लिए फैंस काफी बेकरार थे क्योंकि एश्वर राइबच्चन जब भी कांस फिल्म फेस्टिवल में आती है उनका जो लुग होता है पूरी दुनिया में काफी वारल हो जाता है लेकिन इस बार एश्वर राइबच्चन ने जो ड्रेस पहना है उसमें फूलों से लदा हुआ एक बखिट नजर आ रहा है साइब में जिसके बाद सोशल मीडिया पर बॉलिवुच की कुईन को गंदे तरीके से टूर किया जा रहा है कमेंस में आप देख सकते हैं कि लोगों को उनका ये ड्रेस बिलकुल भी पसंद नहीं आया हलाकि एश्वर्या ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी कि कांस में लाइम लाइट चुरा लेंगी लेकिन जस तरीके से सोशल मीडिया पर कमेंट आ रहे हैं वीडियो को शेर किया जा रहा है उसके बाद ये बात बिलकुल साफ है कि एश्वर्या का कांस लोग किसी को भी समझ नहीं आ रहा और उन्हें गंदे तरीके से टूल किया जा रहा है